जय हिंद दोस्तों, रश्मि के किचन में आप सबका फिर एक बार स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ holi special मावा के gujiya की रेसिपी। ऐसी ही नई इंटरेस्टिंग रेसिपी जानने के लिए अब तक आपने मेरा चैनल rashmisanjeev'skitchen को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर ले और नए रेसिपी के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाना ना भूलें और लाइक, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताते रहे कि आपको मेरी रेसिपीज कैसी लगती है। आज की gujiya की रेसिपी एक अलग तरह की रेसिपी है जिसे pudachi Karanji या फिर साठे की gujiya या layered Gujiya भी आप कह सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं ये इंटरेस्टिंग रेसिपी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले इसके अंदर की स्टफिंग बना लेते हैं। तो ये बनती है मावा से। यहाँ पर मैंने एक कप मावा लिया है, आधा कप सूखे नारियल को कद्दूकस करके लिया है, पाव कप ड्राई फ्रूट्स जो आपके पस-, मनपसंद ड्राई फ्रूट्स है वो आप इसमें डाल सकते हैं, दो चम्मच सूजी और एक चम्मच खसखस के दाने लिए हैं, थोड़ा सा चुटकी भर केसर और आधा छोटा चम्मच इलायची को पीस कर लिया है। तो ये जो सारी सामग्री है वो एक एक करके हम अच्छे से भून लेंगे ताकि इसमें जो कच्चापन है वो सारा निकल जाए। सबसे पहले हम सूखा नारियल और ड्राई फ्रूट्स भून लेंगे, उसके बाद हम सूजी और खसखस भूनेंगे। इलायची और केसर को हम लास्ट में ऐड कर देंगे और सबसे आखिर में हम खोया को भून लेंगे। यहाँ पर मैंने सारी सामग्री एक एक करके भून ली है। अब लास्ट में ये जो खोया है इसको हमें इस तरह से गोल्डन होने तक अच्छे से भून लेना है। ये देखिए, ये सारे नारियल और ड्राई फ्रूट्स, सूजी, ये सारी सामग्री मैंने भून ली थी अच्छे से। धीमी आंच पर इसे अच्छे से भून लेना है हमें। खोया को अच्छा गोल्डन कलर आने के बाद इसमें ये सारी भुनी हुई सामग्री मैंने डाल दी। अब इसके अंदर हम ये जो केसर और इलायची का पाउडर है वो डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरह से चम्मच से इसे अच्छे से मिक्स कर लें। गैस पर से मैंने इसे उतार लिया है। अब इसे अच्छे से ठंडा होने देते हैं, फिर इसके अंदर हम चीनी का पाउडर मिलाएंगे। जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम इसका आटा बना लेते हैं। Gujiya का आटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो कप मैदा लिया है। इसमें स्वाद अनुसार नमक डालें। आधा छोटा चम्मच नमक यहाँ पर मैंने डाल दिया है। अब इसके अंदर हम चार बड़े चम्मच घी को गरम करके गरम घी ही हम डायरेक्ट इस मैदे में डाल देंगे। अब एक चम्मच की सहायता से धीरे-धीरे इस मिश्रण को मिला लें।
घी बहुत गर्म है, इसलिए इस तरह से एक बार इसे मिला लें और फिर हाथ की सहायता से इसे अच्छे से मिक्स करें। हमने जो गरम घी इसमें डाला है ये पूरे मैदे के ऊपर लग जाना चाहिए, तो इसलिए अच्छे से इस तरह से मिलाते हुए पूरे मैदे को घी लगा ले। इस घी को मोहन कहा जाता है, तो ये डालना बहुत ज़रूरी है, तभी हमारी gujiya बहुत अच्छी और हल्की क्रिस्पी बनेंगी। तो देखिए इस तरह से अच्छे से हाथ से मसलते हुए पूरे मैदे को हमने घी लगा लिया है। ये एक ब्रेड क्रम्स की तरह इसका टेक्सचर बनेगा, आप देख सकते हैं। इस रेसिपी के लिए ये स्टेप बहुत ही ज़रूरी है। आप दोनों हाथों में इस तरह से आटा लेकर इसे अच्छे से मिक्स कर सकते हैं। इससे भी सारे मैदे के ऊपर अच्छे से जल्दी घी लग जाएगा। तो देखिए ये आटा बिल्कुल तैयार है हमारा। आप इसे इस तरह से मुट्ठी में लेकर दबाकर देख सकते हैं, अगर ये टूटता नहीं है तो ये बिल्कुल तैयार है। इसके अंदर हम आवश्यकता अनुसार पानी डालकर इसका टाइट आटा गूंद लेंगे। थोड़े-थोड़े पानी का इस्तेमाल करके आवश्यकता अनुसार इसमें पानी डालते जाएं और इसका टाइट आटा गूंद लें। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से ये आटा बनकर तैयार है। ये ज़्यादा नरम भी नहीं है और ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, इसी तरह का ये आटा होना चाहिए। अब इसे हम अच्छे से एक बार गूंद लेते हैं और इसे ढककर आधे घंटे के लिए रख देंगे। एक बाउल में इस आटे को रख दें और ऊपर से प्लेट ढककर आधे घंटे के लिए छोड़ दें। जब तक ये आटा अच्छे से बन जाता है तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर अपना खोया भी ठंडा हो चुका है और अब इसके अंदर हम आधा कप पीसी हुई चीनी मिला लेते हैं। चीनी को भी अच्छे से मिक्स कर लें। हाथ की सहायता से आप इसे अच्छे से मिक्स कर लें ताकि खोया में जो गुठलियाँ बनी होती है वो सारी अच्छे से टूट जाए और चीनी अच्छे से मिक्स हो जाए। तो देखिए gujiya का स्टफिंग भी बनकर तैयार है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। अब शुरू करते हैं साठा बनाना। साठा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने तीन चम्मच घी को गरम करके लिया है। घी को सिर्फ पिघला कर लेना है, ज़्यादा गरम नहीं करना है। रूम टेम्परेचर पर घी को आने दे। फिर इसके अंदर हम तीन चम्मच कॉर्नफ्लावर डाल देंगे। ये देखिए इस तरह से कॉर्नफ्लावर डाल दे और फिर इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस कॉर्नफ्लावर की पेस्ट को हम gujiya के आटे पर लगाने वाले हैं। तो देखिए इस तरह से कॉर्नफ्लावर घी की पेस्ट बनकर तैयार है। आधा घंटा हो चुका है, आप देख सकते हैं हमारा आटा भी अच्छे से बनकर तैयार है। एक बार फिर से इसे अच्छे से एक प्लेट में मिक्स कर लेते हैं ताकि अच्छे से ये फिर एक बार सॉफ्ट आटा बन जाए। ये देखिए इस तरह से। ये देखिए एकदम नरम आटा ये बन चुका है। अब इसके हम एक जैसे आकार के छः गोले बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से। अब हम इसे अच्छे से बेल लेंगे और इसकी बड़ी रोटियाँ बना लेंगे। यहाँ पर मैंने एक गोला लिया है। मैं ये किचन के स्लैब पर ही बनाकर दिखा रही हूँ। अगर ज़रूरत पड़े तो हल्का सा सूखा मैदा डालें और इसकी बड़ी सी रोटी बना ले। जितना आप इसको पतला बेल सकते हैं उतना आपको इसे पतला बेलना पड़ेगा। ये देखिए, ये बड़ी रोटी बनकर तैयार है। अब इसे एक प्लेट में निकाल ले। ऐसे ही हमें बाकी के गोलों के भी रोटी बना लेनी है। तो देखिए, यहाँ पर दूसरी रोटी मैं बनाने जा रही हूँ। ये रोटी भी बनकर तैयार है। इसी तरह मैंने सारी रोटियाँ बना ली है। अब जो एक रोटी है इसके ऊपर जो हमने कॉर्नफ्लावर और घी की पेस्ट बनाई है वो इस तरह से अच्छे से लगा ले। पूरी रोटी के ऊपर अच्छे से इस पेस्ट को लगाना ज़रूरी है। ये देखिए इस तरह से हाथ की सहायता से भी आप इसे लगा सकते हैं। ये देखिए इस तरह से सारे कॉर्नर पर भी इस पेस्ट को अच्छे से लगाते जाएं। के ऊपर जो हमने दूसरी रोटी बनाई थी वो इस तरह से रख दे। और अब इस रोटी के ऊपर भी इसी तरह से हमें घी और कॉर्नफ्लावर का पेस्ट लगाना है। ये देखिए इस तरह से इस पर भी अच्छी तरह से ये कॉर्नफ्लावर और घी का पेस्ट लगा दें। अब फिर से तीसरी वाली जो रोटी है वो इसके ऊपर रख दें और फिर इसके ऊपर भी इसी तरह से कॉर्नफ्लावर की पेस्ट लगा दें। तो देखिए इसके ऊपर भी कॉर्नफ्लावर की पेस्ट अच्छे से लगा दी है। अब इसे अच्छे से इस तरह से रोल करते जाएं। आप देखिए किस तरह से मैं ये कर रही हूँ, बहुत ज़रूरी स्टेप है ये। अब इनको दोनों साइड से इस तरह से बंद कर ले और अब स्लैब के ऊपर इसे डालकर इसको जितना हो सके उतना रोल कर ले। ये देखिए इस तरह से, ज़्यादा भी इसे पतला नहीं रखना है। ये देखिए लगभग डेढ़ इंच का ये रोल है। तो अब हम इसे काट लेते हैं। ये देखिए इस तरह से आपको जितने आकार की gujiya बनानी है उतने आकार के गोले आपको इस तरह से काट लेने हैं। तो इस तरह से मैंने ये गोले काट लिए हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से इसके अंदर लेयर है। अब इसे एक बाउल में फिर से रख देते हैं। इसके ऊपर हल्का सा गीला सूती कपड़ा ढक दे। इस तरह से हाथ की सहायता से इसे हल्का सा दबा दे और फिर इसे बेलन की सहायता से बेल ले।
और आपकी मनचाहे आकार की gujiya का साइज़ दे दें। ये देखिए इस तरह से इसे बिल्कुल हल्के हाथ से दबाना है, नहीं तो ये नीचे चिपक जाएगा और ये फट भी सकता है। ये पूरी बनकर तैयार है। अब हम इसे gujiya के मोल्ड में डाल देंगे। अगर आपके पास ये gujiya का मोल्ड नहीं है तो ऐसे ही आप इसे फोल्ड करके आराम से बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने जो ये मावे की स्टफिंग बनाई है, ये इसके अंदर हम भर देंगे। ये देखिए इस तरह से इसे इसमें डाल दें और फिर अब इसे हम दूध की सहायता से हल्का सा चिपका देंगे। ये देखिए इस तरह से चारों तरफ इसके हल्का सा दूध लगा ले और फिर अब हम इस gujiya को इस तरह से फोल्ड करेंगे। इसके जो कॉर्नर है वो चिपकना बहुत ही ज़रूरी है। अगर ये खुले रह जाएंगे तो आपका तेल पूरा ख़राब हो जाएगा और तेल में पूरा ये गिर जाएगा, अंदर का जो स्टफिंग होता है वो। तो इसलिए इसमें से निकालने के बाद भी आपको अच्छे से इस कॉर्नर को दबाते जाना है। अच्छे से दबाने के बाद अब ये gujiya फ्राई करने के लिए बिल्कुल तैयार है। अगर आपको एक साथ तीन चार gujiya बनाकर रखनी है और फिर फ्राई करनी है तो आप इसके ऊपर इसे एक प्लेट में रखकर इसके ऊपर एक गीला कॉटन का कपड़ा डाल दे और फिर बाकी की gujiya बनाते जाए। इस तरह से मैंने ये सारी gujiya बना ली है। अब इन्हें फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने तेल गरम करने के लिए रख दिया था, तो तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर हम ये gujiya फ्राई कर लेंगे। तेल को ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, इसे मध्यम से कम आंच पर रखना है। ये देखिए अब इसके अंदर हम gujiya छोड़ देंगे। इस तरह से gujiya तेल में छोड़ने के बाद इसके ऊपर चम्मच की सहायता से तेल को उड़ाए। बहुत सावधानी से ये करें। ये देखिए इससे क्या होगा कि ये जो इसमें जो लेयर है बनी हुई है आटे में, वो सारी निकल कर अच्छे से ये क्रिस्पी दिखने लगेंगी। तो देखिए इस तरह से इसे अच्छे से धीमी आंच पर धीरे-धीरे हम फ्राई करेंगे और इसे गोल्डन सुनहरा होने तक फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से इसमें लेयर आ चुके हैं। आपको मैं एकदम नज़दीक से ये दिखाने जा रही हूँ। ये देखिए बहुत ही अच्छे लेयर इसमें बन चुके हैं। तो इस तरह से ये gujiya बहुत ही दिखने में सुंदर भी दिखती है और खाने में भी बहुत ही करारी और टेस्टी लगती है। अब इसे निकाल लेते हैं। इसे अच्छे से ठंडा कर, होने के बाद ही हम एयरटाइट डब्बे में भरकर रख देंगे।
तो अब मैं दूसरा तरीका दिखाने जा रही हूँ। यहाँ पर ये जो गोला है वो मैंने पहले अलग तरीके से दबाया था, आपने देखा होगा। अब मैं इसे बिल्कुल बीच में से दबाने जा रही हूँ और इस तरह से बेलन की सहायता से इसे हल्के हाथ से हम बेल लेंगे। तो इससे क्या होगा, इसमें जो लेयर है वो सारी खिलकर ऊपर आ जाएंगी। ये देखिए, इस तरह से हल्के हाथ से इस गोल आकार देंगे। अब इसे हाथ पर उठा ले और फिर हम इसके अंदर स्टफिंग भर देंगे। आप देख सकते हैं दोनों साइड में इसमें अच्छे से लेयर बन चुकी है। अब इसे भी दूध की सहायता से हम अच्छे से सभी तरफ से चिपका देंगे। दूध लगाकर अब इसे अच्छे से हम इस तरह से फोल्ड करेंगे। इसमें भी आपको इसमें कहीं पर भी जगह नहीं छोड़नी है, अच्छे से ये चिपकना ज़रूरी है। हमेशा इस बात का ध्यान रखें, अगर ये थोड़ा भी खुल जाएगा तो आपका पूरा तेल ख़राब हो जाएगा। इसके अंदर का जो स्टफिंग है वो पूरा तेल के अंदर मिक्स हो जाएगा और आपकी गुजियों के ऊपर ब्राउन ब्राउन स्पॉट बन जाएंगे। तो देखिए, आप देख सकते हैं कितने अच्छे से इसमें लेयर बन चुके हैं। इसे हम फ्राई कर लेते हैं। आप देखिए यहाँ पर जो गरम तेल है इसी के अंदर मैं ये gujiya छोड़ रही हूँ। ये मैंने बिना मोल्ड की बनाई है, आपने देखा ही है। हाथ पर ही हम इसे आसानी से इस तरह से बना सकते हैं। इसे भी इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। हल्का हल्का तेल इसके ऊपर भी उड़ाते जाए। आप देख सकते हैं इसमें भी कितने अच्छे से लेयर बन चुकी है। इस तरह से बहुत ही आसानी से आप घर पर gujiya बना सकते हैं। इसमें आप अलग-अलग तरह के स्टफिंग भरकर भी अलग-अलग तरीके के तीखे व्यंजन भी बना सकते हैं। इन्हीं gujiya को मैं आपको बेक करके दिखाती हूँ। यहाँ पर मैंने एक बेकिंग ट्रे लिया है, इसके ऊपर इस तरह से इन गुजियों को रख दे। एक बार इसके ऊपर ब्रश से हल्का सा तेल लगा ले और हम इसे 180 डिग्री पर 10 से 15 मिनट के लिए बेक कर लेंगे। Gujiya मैंने बेक करने के लिए रख दी है और ये जो gujiya मैंने हाथ से बनाई थी, आप देख सकते हैं कितने अच्छे लेयर बनकर तैयार है। बहुत ही सुंदर ये gujiya दिखने में भी दिखती है और खाने में तो और भी मज़ा आता है। बहुत ही करारी क्रिस्पी ये gujiya बनकर तैयार है। आपको मैं एक gujiya उठाकर दिखा रही हूँ। ये देखिए कितनी सुंदर ये लेयर वाली gujiya बनकर तैयार है। इन्हें थोड़ा सा टिश्यू पेपर के ऊपर रख दे, क्योंकि लेयर की वजह से इसमें थोड़ा सा तेल ज़्यादा रहता है।
ये देखिए 12 मिनट में ही 180 डिग्री पर ये gujiya बेक करके तैयार है। ये भी बहुत ही हल्की और क्रिस्पी बन चुकी है, आप देख सकते हैं। अभी तो ये गर्म है। तो इस तरह से ये तीन तरह से मैंने आपको gujiya की रेसिपी दिखाई है। आपको मैं एक तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी हल्की और क्रिस्पी gujiya बनकर तैयार है। तो देखिए कितनी आसानी से इतनी अच्छी क्रंची gujiya हम घर पर बना सकते हैं। अंदर भी देखिए आप कितने अच्छे से लेयर बन चुके हैं। इसी तरह से ये जो बेक की हुई gujiya है ये भी मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये भी बहुत ही अच्छी बनती है, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये फ्राई की नहीं है और इसे हमने बेक किया है। तो देखिए बहुत ही हेल्दी इस तरह से हम gujiya बना सकते हैं। तो इस तरह से ज़रूर gujiya बनाकर देखिए और rashmisanjeev'skitchen को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे। जय हिंद।